हेलो माय यूट्यूब फैमिली, तो कैसे हैं आप सभी। सर्दियों का मौसम आ गया है और आपको पता है सर्दियों में हमें बाल धोने में या फिर बालों की इतनी सारी समस्या हमारी बढ़ जाती है, जैसे कि डैंड्रफ होना, हेयर फॉल का होना, फ्रिजीनेस का होना, बालों का ड्राई होना, तो कितनी सारी समस्या हमको देखने को मिलती है और उसमें से एक समस्या है हमारी डैंड्रफ। तो आज मैं आपको इस वीडियो में 100% घरेलू नुस्खा बताऊंगी डैंड्रफ का, जिसके थ्रू डैंड्रफ बिल्कुल ही गायब हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक जरूर देखना। तो चलिए फिर इसकी शुरुआत करते हैं। आपको ज्यादा कुछ तो नहीं करना है, बस सिंपल सा ही एक तरीका है। आपके आसपास अगर कोई नीम का पेड़ हो तो आपको कुछ नीम की पत्तियां लेनी है, ठीक है। आपको कुछ नीम की पत्तियों को लेने के बाद उन नीम की पत्तियों को गर्म मतलब पानी में डालकर उसको अच्छे से उबाल लेना है। अब क्या है, जो नीम की पत्तियों का जितना भी गुण होंगे वो उस पानी में आ जाएंगे। मैं आपको बता दूं कि जो नीम के पत्ते होते हैं ना, वो डैंड्रफ को रिमूव करने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। नीम के पत्ते हो गए या फिर नींबू हो गया, दही हो गया, ये सभी डैंड्रफ को रिमूव करने में, हमारा जो आ, आ, बालों के अंदर जो फंगल इन्फेक्शन हो जाता है उन सबको रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो उनमें से एक सबसे ज़्यादा कारगर तरीका है नीम के पत्तों का इस्तेमाल करना। तो आप नीम के पत्तों को पानी में अच्छे से उबाल लीजिए। जब उसके अंदर का नीम के सभी गुण आ जाएंगे तो आप क्या करना, सर जैसे आप धो लेते हो, सर धोने के बाद उस नीम के पानी से, हाँ उस नीम के पानी से अपने सर को धोना है, यानी कि वो नीम का पानी आपके बालों में लगना चाहिए, ठीक है। इतना धोने के बाद आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। आपने वो पानी अपने सर में डाल लिया, फिर आपको अपने बालों को सुखा लेना है। जैसे नॉर्मली हम पानी से अपने सर को धोते हैं ना, उसी तरह से उस पानी से आपको, नीम के पानी से आपको अपना सर धोना है, ठीक है। या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि जब आप सर को धोएं तो मैंने हमेशा आपको बताया कि डायरेक्ट शैम्पू का इस्तेमाल अपने सर की, अपने बालों की जड़ों पर ना करें, है ना। तो आप क्या करें कि एक मग्गे में थोड़ा पानी ले लिया और उसके अंदर अपना शैम्पू ले लिया और नीम के पानी को मिलाकर अच्छे से खंगाल कर अपनी स्कैल्प्स को साफ करना है। कुछ ये तरीके हैं जो काफी ज्यादा आसान है। आप नीम के पत्तों के पानी का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। आपको एक महीना इस्तेमाल करना है, यानी कि एक हफ्ते में एक बार, यानी कि महीने में चार बार नीम के पानी का इस्तेमाल करना है। देखना कि आपके सर में जो भी खुजली होती थी, फंगल इन्फेक्शन होता था, डैंड्रफ होता था, वो सब हट जाएगा और आपकी स्कैल्प बिल्कुल क्लीन हो जाएगी, ठीक है। आप ये करके देखिए, आप मैं 100% बता सकती हूँ कि आप मुझे आके कमेंट में जरूर बोलेंगे कि हाँ दीदी हमको आराम मिला है। तो आप जरूर से जरूर ट्राई कीजिएगा। सच में बहुत ही आसान तरीका है। नीम के पानी को उबाल लेना है और उससे अपने सर को धो लेना है, ठीक है। तो चलिए फिर मैं इस वीडियो का यहीं एंड करती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, अगर आपको फायदा हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। और नीम आपके बालों को काला भी करता है और मोटा करने में भी हेल्प करेगा। अगर आपको ये तरीका सूट करता है तो आप इसको कंटिन्यू भी कर सकते हो।
है ना। तो ठीक है फिर, और बाकी किसी रेमेडी की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपको नीम सूट कर जाता है तो। So thank you till then, bye bye and take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा और सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत बिल्कुल मत भूलेगा। प्लीज चैनल को सपोर्ट कर दीजिए।